Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh कल से कुछ खबरे आ रही है असकार हिंदुस्तान में जब की एक अजीब सा एक चैलेंज आ रहे है जिसे कीकी चैलेंज केते है जिसमें आदमी कार से निकल के और चलती हुई कार से निकल के और चलती हुई कार के साथ दान्स करता है, उसका वीडियो बनाता है, उसके शेर करता है जिसे कीकी चैलेंज के न değa गया है। जुए यह कीत्स लोगों है उसका पर माइफीलिंग के ऋपर। उसको दिखके लोगों ने ये चैलेंज शुरू किया और वो ये बताना चाहरा है कि कि आभी ऐसा कर सकते हैं ये चैलेंज तरो कर रहे हैं लोगों के पास काम तो होता नहीं इसलिए अगर वह इस तरह की कोई चैलेंज भेगी जाती है सामने तो एक दम से लपक लेते हैं और ये बाते हैं उसके देरेंज से बहुत सारे एक्सिदेंस हो रहे हैं बहुत सारे यानि इस तरह की एक्सिदेंस हुए हैं जिसमें कार का नुकसान लोगों का नुकसान जाने तक गई हैं और इसी वह से गोवर्नमेंट्स जो हैं दुनिया वर में माना कर रही हैं बैन कर रही अभी ब्लू वेल चैलेंज आया था जो एक गेम की तरह था उसमें भी आपको इस्टेप्स लेने थे और आपको याद होगा अथिली पे ब्लू वेल मेना था और इसमें एड एंड वो सुसाइड एक तरह से कॉंट्रेक्ट था या ट्रैप था और उसी तरह से सेल्फी चैलें आप पकट्के लटक गया और अपने साथी सिका स्कार की वीडेयो गनाया। उर जायर से बाते हो वीडेयो बनाई और एड एंड एमिप्टर मीट यागल मैगा भी जाती है और एसके थात तूट जाता है और लगहा है तो इस तरह की इंसी अचीएंट्स भहस रहे हमारे चाहिंस और फोटी पर देता अप्रशनी थे अप्रशनी पहले पर उप्रवाइवारी थे जाएवारी जिसे उनके सब्सक्राइवारी उनकी नहीं होता है इंसान की मौत तक हो जाती है तो जब हम इसके रीजन्स में जाएंगे तो हम पाएंगे कि यहाँ पर दू चीज़े हैं एक है एमलिस्नेस जिन्दगी का कोई मकसद नहों होना और दूसरा है वो आइडेंटिटी क्राइसिस कि खुद का पता ही नहीं होना और कहीं नहीं दूसरे से चुड़ी है खुद का पता ही नहीं कि वो क्यों है दुनिया में क्या परपस उसका क्यों जी रहा है तो फिर आदमी को कोई भी चीज जिससे लगता है कि लोग उसे पहचानेंगे कि यह वो आदमी है जिसने की की चैलेंज में इससा लिया था यह वो आदमी है जिसकी यहां पर थी गिरते हुए और उड़ते हुए और पानी में पूरते हुए और हवा में तैरते हुए तो उसे लगता है कि इससे मेरी आइडेंटिटी बनेगी जाहिन से बात है कि वह यह समझता है कि इसकी इससे बनेगी जैसे कि मैं आदमी आदमी पूटो खचा रहा है और उसे दखका मारा एक आदमी जो है ट्रें को पकड़ के जमीन पर लटक रहा है तो अब इससे किसका फायदा हुआ अब समझ रहे हैं लोग क्या उससे समझ रहे हैं कि इतना बहादूर आदमी था बल्कि उससे तो लोग सहर को यह कह रहा है कि कितना बेवकूफ आदमी था और कोई उसको एप्रिशेट नहीं करता है हाला कि वो एक अलगी बीमारी बीमार सा था जो यह समझता था कि उसे लोग अप्रिशेट करेंगे हाला कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है तो यहां पर हम सबसे पहले एक परपस अफ लाइफ यह समझें कि जो एमलिसनेस अमंग यूथ है उसको समझें कि ऐसा क्यों है तो हमें एक ऐसी सिस्टम में जी रहे हैं जहां पर यह का जाता है कि खुदा है या नहीं उसे हमें को इलेना देना नहीं है जिससे सेकुलरिजम कहते हैं कि दीन और दुनिया को सेपरेट कर दो और जब आप दीन और दुनिया को सेपरेट कर देते हैं जाएर बात है वहीं बतायगा जिए अपको बिने का मकसद है। और जब आप इससी को डी-लिंग कर देंगे इन्सान से, लोगों से, यानि जिसने बनाया उसी को डी-लिंग कर देंगे यह कहे कि वो ला है और रिलिजियस है। और रिलिजन को दुनिया में नाफ़ा दखल देने का कोई हग नहीं है। जब उसे आप अलग कर देगे, तो फिर आपको मकसद पता नहीं चलेगा। क्योंकि जिसने बनाया है, उसने एक मकसद से बनाया है। और आपने उसको डिलिंग कर दिया, कि हम रिलिजन को किनाले रखते हैं इस दिन्दगी के। तो फिर जब मकसद की बात आएगी तो आप मकसद क्या चुनेंगे। जिससे बनाया है, उससे आपको पूछना नहीं है। और फिर आप अपने हिसाब से ताय करें। तो यह सिस्टम बाइदेवे, जब दिन को दुनिया से अलग करता है तो फिर एक मकसद भी देता है। और वो मकसद देता है कि दुनिया में तुम्हारे आने का मकसद यह है कि तुम मैक्सिमम प्लेजर गेंड करो। जादा से जादा खुश्या हासिल करो। यह ही तुम्हारे जिंदगी का मकसद है। अच्छा आदमी इस चैलेंज को इस बात को बड़ा अच्छा लगता है, जाह से बात है कि कोई भी कहेगा कि दुनिया में सिर्फ खुश रहो, हसो और प्लेजर गेंड करो। अच्छा मकसद है कि अच्छा मकसद है किसी को भी अच्छा लगता है। लेकिन अगर आप जो दुनिया बनाई है उसकी रियालिटी एसी ही नहीं कि आदमी हमेशा प्लेजर गेंड कर सके। और अच्छा में अच्छा में जाना है। अगर आप अगर आप उसकी खुआइजा धाया, घाया। ऋसे खुआएज को मैं जाना चारा आप जहसा कि मैं जाना है। व платको से कंगा होज़ाना प्रपानुटिक इसे बाइगता है। जब आपकेज बार होजाना नो इस MA आता है। और भूसंता है अ अज्छार को लिए निए प्लेजर के साथ प्लेजर के पैंवी room लिए झाए अभू बनाई थाइज। जाए किसी को भी तो आपको यह चाहे जैसे capitalist एजू सिस्टम में बताता है कि तुम इस दुनिया में जन्नत हासिल कर सकते हो यानि तुम हमेशा खुश रह सकते हो तो कि तुम्हारी जिन्दधी का मकसद ही खुशी हासिल करना है लेकिन जब रियालिटी में दुनिया में जाता है लोगों से मिलता है जॉब के लिए जाता है लोगों से रिलेशन मेंटेन करने के लिए जाता है तो वो बिल्कुल ही अलग दुनिया बाता हूँ तो कहता है हर जगर जहां जाता हूँ मुझे दुख नजर आता है प्रॉब्लम नजर आती है परिशानी नजर आती है अला क यह बड़ा contradiction है और जहीं से बात है जब बनाया किसी और ने है आपको और मकसद कोई और देगा तो उसमें contradiction होगा बनाया आपको अल्ला ने और मकसद जिंदगी का क्या है यह capitalist या यह present system देता है तो यह तो वही बात हुई कि यानि है किसी और और इसे कहते हैं इसे यूस कोई और कर रहा है तो यही इसमें हमें समझने की ज़रत है कि अल्ला दला कुरान करीम में इरिशाद फरमाते हैं हमने इंसान और जन्नात को सिवा इसके किसी और काम के लिए पैदा ही नहीं किया कि वो मेरी अबादत करे यहीं यह मकसद बता है तो जब इस मकसद में आप जाएंगे और जाएसे इबादत का यहांप एक ब्रॉडर परस्पेक्टिव है कई बर हम भी सेकुलर परस्पेक्टिव से इबादत को समझते हैं तो हम समझते हैं कि इबादत का मतलब दीन को दुनिया से अलग करने के बाद जो दीन बचा बस उसी को करते रहो जैसे इसलाम में जो अबादत है नमाज, रोज़ा, हज़गात यह रिचुल अबादत है तो सेकुलर परस्पेक्टिव में अबादत को देखें आपको इस दुनिया में जीना है जॉप्स करनी है इस पॉलिटिकल अफेर्स को भी देखना है सोचल अफेर्स को भी देखना है स्परिचुल अफेर्स, सब सारी चीज़ों को देखना है तो जाहिए इसलाम में हर वो चीज़ जो आदमी करता है वो अबादत है अगर वो अल्ला के मरजी के हिसाब से करता है एनिफिंग एनिफिंग यहां बैठना मेरा आप से बात करना स्कूल जाना कॉलेज जाना न्यूस पेपर पढ़ना लोगों से बात करना अपने अपने जिसे कहते हैं माँमलात की देख भाल करना अपके अंडर में जो है यह सब कि सब ढ़िया आप से बातरूम है यह सब कि सब अबादत हो जाती है जब उसे आप क।से अप सभी हिसाब से करते हैं जैसे आल् height जो प्लेजर गेन करना है, मजे लो मजे मजे, it's my life है, मैं independent हूँ, freedom है, मेर बाद जो चाहे करूँ, अब बिचारा जब फ्रीडम सोचके है, प्लेजर प्लेजर सोचके, जब दुनिया को एंकाउंटर करता है, तो पाता है, या तो दुखा हो मेर साथ, मुझे यहां जीनने का मकसद प्लेजर गेन करना है, हाला कि Allah कहता है, कि तुम्हारी जिन्दगी का मकसद प्लेजर अफ सेल्फ नहीं, बलकि प्लेजर अवल्ला है, तुम अल्ला को खुश करो, यह तुम्हारी जिन्दगी का मकसद है, यह तुम्हारी जिन्दगी का मकसद है, यह तुम्हारी जिन अपने कोई सामान बनाए किसी और काम के लिए, मुराद पेन बनाए लिखने के लिए और आप कहेंगे नहीं से मैं जमीन को दूँगा, तो ना तो लिखने लाइग रहेगा और नहीं उसे जमीन आप खोद के कुछ काम कर पाएंगे, खेती कर पाएंगे, वह यह है कि अल्ला जो आज कहा है, जो गौडलेस सोसाइटी है, अल्ला को किनारे रखती है दुनिया से, वह यह कहते है, नहीं नहीं, तुमारे जिंदेगी का मकसद ले जा रहे हैं, तो जाहिन से बात इसमें कॉन्टिक्शन आई दूसरी चीज़ जो मैं कह रहा था, आइडेंटिटी क्राइ हैं, हम वो कार वाले हैं, हम वो फला वाले हैं, आप समझ रहे हैं, तो जब आप अपनी आइडेंटिटी वो लेंगे जो अल्ला ने नहीं दी है, तो उसमें प्रॉब्लम्स आएंगे, और जब आप अपनी आइडेंटिटी कुछ और लेंगे, या वो जो अल्ला ने नहीं ताकि लोग हमारी इज़त करें, ताकि अगर मेरे उपर कोई खत्रा है, यह हमारे उपर कोई खत्रा है कि लोग मुझे बचाएं, यह ऐसल में सर्वाइवल इंस्टिंस जाता है, जो अल्ला ने इंसान दुपी है, जो इनसान किसी भी हाल में अपनी जिन्दगे कही फादब कर है, और जब आदमी जितना ज्यादा इंफ्लुएंशियल फेमस होता जाता है, उतना ज्यादा उसके चांस है सर्वाइवल के बढ़ते जाते हैं, मीनिंग आप जानते हैं, जो प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है या उससे नीचे के लोग है, तो आप देखते हैं, इसकी जान ज्यादा महफूज है, हम अपनी जान देदेंगे इसकी जान बचाने के लिए, तो यह असल में सर्वाइवल इंस्टिंक्ट से आती है, इसलिए हर आजमी चाहता है कि वो लीडर बने, एक प्लेस अफ इंफ्लुएंस पर पहुंचे, लोग कहें कि कितना बड़ा यह सबसे बड़ी इबादत, जैसा कि आप जानते हैं, कि जिस चीज को अल्ला ने कहा कि तुम बचाओ, उसी को तुम दे दो अल्ला के लिए, तो यह जायर जी बात है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं इस वक्त, आइडेंटिटी क्राइसिस के कॉंटेक्स में इसको देखें तो, कि आइडेंटिटी क्राइसिस में इशु यह हो जाता है, कि हम चाहते हैं कि हम अपनी जिंदगियां लंबी कर लें, हमारी जिंदगी लंबी हो जाए, ठीक है, हमारी इज़त करने वाले, इंफुलेंस करने वाले, लोगों की तादाद बढ़ जाए, और इसकी वज़से हम एक इंफुलेंस चाहते हैं, और उसे वो इंफुलेंस कैसे आएगा, नॉर्मल काम करेंगे तो किसी कोई नहीं कुछेगा आपको, तो फिर आप ऐसे स्टंट कीजिए, जैसे की की चैलेंज लीजे, वेल चैलेंज लीजे, जो बुर्स खलीफा है, उसके उपर जागे और व जैसे की लोग इंफुलेंस और आपको बचाएं, आपको प्रोटेक करें, तो असल में सर्वाइवल इंस्टिंक्स से आ रहे हैं, इस ही को आपको पता ही कौन है, अगर आप एक आबिद होते हैं, तो आप इस ही में प्लेजर गें कर रहे हैं, कि मैं अल्ला की बात करता हूं अल्ला मुझसे खुश है, यही मेरी है़ैंटिटी और अब इस में से बातको पता है, मुझसे कहते हैं, अप्रिशेट करें तो करेंने हमारी बाला से, तो जब मैं कैंडिडेट हूँ तो कैंडिडेट की तरह हूँ, अल्ला को खुश करना ही कोशिश कर रहा हूँ, तो अल्ला जिस से खुश हो जाए, यही मेरी अइडेंटिटी है, बागी मुझे मालूम है कि असल प्लेजर जननत में मिलने वाली है, वहाँ पे प्लेजर के साथ यह चैएगा तू हाँ आप आप आपा इडेंटिटी कुछ तो सीच बन जाए तो फिर आदमी हाँ भूखा लिए कि लोग जाना है, इसी क्याते है अ प्लेंदिटी क्यायों हो जाती है। और जाय से बाते हैं इसका कोई हल नहीं है सिवाए इसके क्या आपनी अपनी आइडेंटिटी जाने एक आइडेंटिटी क्राइसिस का इशू हम इस प्रॉब्लम से समझ सकते हैं और दूसरा ये कि पर्पॉस अफ लाइफ याथ पर्पॉस प्लाइफ हमारी आख छुश करना है नोगे खुद को हुश करना है और यह सिस्टम बीगुली को फुश्टी को पोल चेंज कर दिया है साख पोल को नौर्घ को साख कर दिया तो यह सिस्टम यह कहता है कि इस दंदाइग के मौसर अपनी maximize your own pleasure pleasure of the self Allah कहता है your purpose of life is to please me तो यह जो 180 degree shift होआ है तो जाय सी बात है आप अपने आपको 180 degree shift कर सकते हैं लेकि अल्ला ने जो दुनिया मराई है उसको जोड़े shift कर सकते हैं वो तो वैसे ही है जैसे है उसके pains and pleasure जो designing है वो तो अल्ला की है तो इसमें आप अगर अपने पोल shift करेंगे तो प्रॉब्लम आपको होगी प्रॉब्लम हमें होगी इसलिए जोरत यह है कि हम इस हकीकत को समझाएं कि भई जिन्दगी का मकसद जो है वो अल्ला को खुश करना है और हमारी identity जो हो एक आबिद की है जिसे जादा कुछ नहीं है या एक उखामनर की है जिसको और प्रेए लोगा ने का रहा हुआ हो सालसार लोगार तुमारे सिच्विशन है है जिसे कि एक मुसाफिर है बिडिज़ पे पर प्रीज क्रोस कर रहा है और इसे बहुत सारे लोगों ने कई तरीके समझा है कि तुम बस एक मुसाफिर हो जो किसी सफर पर निकले हो तुम एक्जाम दे रहे हो जैसे कि आलाद अल्ला भी कुरान में कहता है और यह कि हम अपने आइडेटी को पहचाने कि हम दुनिया में क्यों आए हैं और हमें सिस्टम को भी पहचाने कि यह सिस्टम जो हमें कौन सी आइडेटी दे रहा है और इसके वैसे लाग हो लोग बल्कि मिलियन जो हैं पेकार के ड्रग्स में उल्टे सीधे कामों में पढ़ हैं सिर्फ इस वह से कि उनकी एक आइडेटी बन जाए जो कि यू कभी नहीं बनती और बिचारे उसमें फ्रस्ट्रेशन के लिए और वह उस फ्रस्ट्रेशन में बिचारे सुसाइड तक पहुंच जाते हैं हाला कि वह अपनी जिन्दगी का मकसद प्लीजर हासिल करना रख खेर जजाकर लाख खेर फॉर यू टाइम असलाम अलाइकम और रह्मत अलाही वर्यक्ता